नमस्कार, स्वागत है आपका BHU WORLD के ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पे। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के बीच CURRENT AFFAIRS के आठवें लेक्चर के साथ हूं। सात लेक्चर जो है वो कंप्लीट हो चुका है, जिसमें कि हमने 200 क्वेश्चंस तक कंप्लीट कर लिया है। आज हम लोग 250 नंबर क्वेश्चन तक चलेंगे। ये 800 क्वेश्चंस की बाइलिंगुअल सीरीज है जो आपके एग्जाम की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है। कल वीडियो नहीं गया था क्योंकि कल जो है कॉल्स एंड मैसेजेस लगातार एडमिट कार्ड को लेकर आ रहा था, बच्चे स्ट्रेस में थे, एडमिट कार्ड नहीं आया है अभी तक। 24 को एग्जाम है और बीएचयू प्रशासन के बारे में अब क्या ही हम बोले, अभी तक एडमिट कार्ड को लेके कोई सूचना नहीं है। कई तरह की बातें जो है वो है न्यूज में कि टेक्निकल एरर था, ये था, वो था, तो ये सब जो है अलग बात है, लेकिन बच्चे टेंशन में ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि टेक्निकल एरर था तो ये कौन एक महीना पहले एडमिट कार्ड दे रहे थे, इनको सब कुछ की तैयारी पहले से रखनी चाहिए। चार दिन पहले एडमिट कार्ड देंगे उसमें भी टेक्निकल एरर आ जाएगा, चौबीस घंटे पहले आप देंगे तो क्या स्थिति होगी बच्चे की। खैर, हमने तो अपने Twitter अकाउंट से BHU WORLD का जो लिंक में है उससे एक धन्यवाद ज्ञापित कर दिया है उनको कि आप बहुत अच्छा कर रहे हैं, इसी तरह पूरे देश की परीक्षाएं जो है आप ही लोग आयोजित करवाइए। और इस वीडियो में तो हम उस टॉपिक पे बात करेंगे नहीं, आइए सीधे लेक्चर की शुरुआत करते हैं। लेकिन उससे पहले तीन प्रश्न जो है वो पिछले लेक्चर से, और जिन लोगों ने सात लेक्चर नहीं देखा है तो कमेंट डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, उसको देख लीजिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। पहला प्रश्न है कि ग्रैमी पुरस्कार जो है वो ग्रैमी अवार्ड वो किस क्षेत्र में दिया जाता है, ग्रैमी अवार्ड किस क्षेत्र में दिया जाता है। दूसरा प्रश्न है कि एनआरसी का फुल फॉर्म क्या होता है ये बताइए। और तीसरा प्रश्न है कि माइक्रोसॉफ्ट के फाउंडर कौन है ये बताइए। तो आइए इन तीनों प्रश्नों के साथ ही जो है अपने लेक्चर की शुरुआत करते हैं। आज का हमारा पहला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 201, गंगा वोल्गा वार्ता का आयोजन नई दिल्ली में किस देश के साथ हुआ था। जैसे देखिए गंगा जो है नदी का नाम है, उसी तरह वोल्गा जो है वो भी नदी का नाम है। तो वोल्गा रूस में बहती है। वोल्गा कहाँ की नदी है? रूस की। तो इसका आयोजन ऑब्वियस जो है किसके साथ होगा? भारत और रशिया के साथ। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। किस एयरलाइंस में सरकार की 100% हिस्सेदारी जो 100% स्टेक बेचने के लिए जो है आमंत्रित किया गया है स्टेक होल्डर्स को गवर्नमेंट के द्वारा, तो ये जो है, है Air India. Option number A हमारा सही है, एयर इंडिया। अब जब एयर इंडिया की बात कर रहे हैं तो भारत की फाइनेंस मिनिस्टर जो है इसमें बहुत चर्चा में आई थी जब ये बिकने की बात आई, तो वो है निर्मला सीतारमन। कौन है इंडिया के फाइनेंस मिनिस्टर? निर्मला सीतारमन, जिनका संबंध है बीजेपी से, यानी देश में जो अभी सरकार है वो बीजेपी की है, लेकिन ये गठबंधन की सरकार है, तो इसको कहा जाता है, यद्यपि बीजेपी को पूर्ण बहुमत है फिर भी गठबंधन है, जिस गठबंधन का नाम है एनडीए। इसके पहले किसकी सरकार थी? यूपीए। जब मनमोहन सिंह जी की सरकार थी तो वो यूपीए की सरकार कहलाती थी। तो एनडीए का फुल फॉर्म होता है नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस, ये पूछा जाता है एग्जाम में, ये इंपॉर्टेंट है। उसी तरह यूपीए का फुल फॉर्म होता है यूनाइटेड प्रोग्रेसिव अलायंस। इन दोनों ही बात को आप ध्यान में रखिएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 203, हाल ही में भारत और म्यांमार के बीच नौसेना अभ्यास इंडेक्स 2019 का आयोजन कहाँ हुआ? तो ये आयोजन जो है वह है ऑप्शन नंबर ए विशाखापत्तनम में। अब जब हम विशाखापत्तनम की बात कर रहे हैं तो आपको बता दें विशाखापत्तनम जो है वो हमारा है आंध्र प्रदेश में, और आंध्र प्रदेश के सीएम जो है वह है Y S Jaganmohan Reddy, Y S Jaganmohan Reddy. Comment box में आप बताइए कि आंध्र प्रदेश की राजधानी जो है कैपिटल वो कहाँ है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है धर्म गार्डियन भारत और किस देश के बीच होने वाला युद्धाभ्यास है? तो धर्म गार्डियन भारत और जापान के बीच होने वाला युद्धाभ्यास। ऑप्शन नंबर ए हमारा सही है। जब जापान की बात कर रहे हैं तो आपको बता दें जापान के पीएम का नाम है शिंजो आबे, शिंजो आबे। और यहाँ एक वॉल्केनो जो है फ्यूजियामा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम की दृष्टि से भी। तो फ्यूजियामा का संबंध जो है वो जापान से है, जरा पढ़ लीजिएगा फ्यूजियामा के बारे में। और भी कई वॉल्केनोज वगैरह जो होते हैं, कौन एक्टिव है कौन सुसुप्त है, ये सब आप देख लीजिएगा। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 205 की तरफ। हाल ही में नौसेना अभ्यास नौसेना अभ्यास ऑसिडेक्स 2019 भारत और किस देश के बीच संपन्न हुआ? तो ये हुआ है भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच संपन्न। जब ऑस्ट्रेलिया की बात कर रहे हैं तो यहाँ के प्राइम मिनिस्टर है स्कॉट मॉरिसन। पीएम कौन है? Scott Morrison, Morrison. <clears throat> और यहाँ की जो कैपिटल है वो है कैनबेरा। कैपिटल क्या है? कैनबेरा। ये दोनों चीज इंपॉर्टेंट है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 206 है, मई 2019 में भारतीय सशस्त्र बलों ने किस द्वीप पर संयुक्त सैन्य अभ्यास ब्लू स्ट्राइक किया? अब देखिए ये डेट इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन इंपॉर्टेंट आपके लिए ये है इसका उत्तर। टेरेसा द्वीप जो है ये अंडमान एंड निकोबार आइलैंड का हिस्सा है। भारत में दो आइलैंड मुख्य हैं, एक है अंडमान एंड निकोबार, दूसरा लक्षद्वीप। अंडमान एंड निकोबार की राजधानी जो है वह है पोर्ट ब्लेयर, बहुत पूछा जाता है ये सब। और दूसरा जो है लक्षद्वीप, उसकी जो राजधानी है वो है कावारत्ती। अंडमान एंड निकोबार आइलैंड पे ही जो है भारत का सदर्न मोस्ट पॉइंट है जिसका नाम है इंदिरा पॉइंट, ये इसी पे इंदिरा पॉइंट। और जो भारत का नदर्न मोस्ट पॉइंट है वो सियाचिन ग्लेशियर के पास है, जो कि है इंदिरा कॉल। सदर्न कौन है? इंदिरा पॉइंट। और नदर्न कौन है? इंदिरा कॉल, इंदिरा कॉल ये है हमारा सियाचिन ग्लेशियर के पास। हालांकि ये डिस्प्यूटेड है, लेकिन भारत सरकार यही इंदिरा कॉल को ही अपना जो है नदर्न पॉइंट मानती है। डिस्प्यूट कोई करता रहे चीन पाकिस्तान, इससे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 207 की तरफ। क्वेश्चन नंबर दो हजार दो सौ सात है, भारत और श्रीलंका के बीच मित्र शक्ति सात संयुक्त सैन्य अभ्यास का कहां संपन्न हुआ? तो ये संपन्न हुआ है आपका पुणे में। अब क्वेश्चन में ही देखिए हम बता दिए मित्र शक्ति किस देश के साथ हुआ है? भारत और श्रीलंका के साथ। ठीक, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 208, वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2020 की सूची में लगातार चौथी बार दुनिया का नंबर एक विश्वविद्यालय जो है कौन बना? वो बना है ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी, यूनाइटेड किंगडम का। ठीक ना, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 209, हाल ही में जारी ग्लोबल हंड्रेड इंडेक्स में भारत की रैंकिंग जो है वो क्या है? तो ऑप्शन नंबर बी हमारा सही है, 102 जो है भारत का इंडेक्स है। 210 नंबर क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश में पहली बार ग्लोबल बायो इंडिया 2019 का शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया? तो ये किया गया भारत में। ठीक, अब ये मत समझ लीजिएगा इसमें ग्लोबल बायो इंडिया लिखा हुआ है तो इंडिया में ही सिर्फ आयोजित हो सकता है। उस तरह से आप अगर सोचेंगे ईस्ट इंडिया कंपनी तो भारत की कंपनी नहीं है। ठीक ना, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 211, हाल ही में प्रथम बिमस्टेक बंदरगाह सम्मेलन का आयोजन जो है वो किस स्थान पे किया गया? तो ये किया गया है विशाखापत्तनम में। और बिमस्टेक जो है आपके एग्जाम के पॉइंट से भी इंपॉर्टेंट है। बिमस्टेक की स्थापना उन्नीस सौ संतानवे में हुई थी, जिसका कि फुल फॉर्म होता है Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation, और इसका हेडक्वार्टर जो है वो है ढाका में। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 212, 107वीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस, इंडियन साइंस कांग्रेस कहां ऑर्गेनाइज किया गया? तो ये ऑर्गेनाइज किया गया है बेंगलोर में। ऑप्शन नंबर बी जो हमारा है वो सही है, बेंगलोर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 213, आदिवासी नृत्य महोत्सव का आयोजन जो है वो किस राज्य में किया गया? तो ये किया गया है छत्तीसगढ़ में। ठीक, अब जब छत्तीसगढ़ की बात आ रही है तो यहाँ के सीएम है भूपेश बघेल। कौन है सीएम? भूपेश बघेल। और बता दें आपको कि छत्तीसगढ़ की राजधानी जो है वो रायपुर है, लेकिन अभी इसका प्लानिंग चल रहा है एक नई राजधानी को लेकर, अनाउंसमेंट भी हुआ है लेकिन ये अभी तक जो है लागू नहीं हुआ है। नया रायपुर या नवा रायपुर उसको कहते हैं, जिसको कि अटल नगर के नाम से भी जाना जा, जाता है, जाना जाएगा, तो वो रिप्लेस होने वाला है। अभी तक हालांकि रिप्लेस नहीं हुआ है, रायपुर ही राजधानी जो है वो अभी तक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 214, राष्ट्रीय गंगा परिषद की पहली बैठक जो है वो कहां आयोजित की गई? तो राष्ट्रीय गंगा परिषद की पहली बैठक जो है कानपुर। कानपुर कहां है? उत्तर प्रदेश में। इसकी अध्यक्षता जो इस बैठक की वो देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने की थी। 215 नंबर क्वेश्चन है, हाल ही में एग्रोविजन के ग्यारहवें संस्करण का आयोजन कहां किया गया? तो एग्रोविजन के ग्यारहवें संस्करण का आयोजन जो है किया गया नागपुर में, और केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी उन्होंने जो है इसकी अध्यक्षता की थी, इसका उद्घाटन किया था। तो आप बताइएगा जरा केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी के पास कौन सा विभाग है। क्वेश्चन नंबर 216, WHO क्षेत्रीय समिति की बहत्तरवीं बैठक का अध्यक्ष जो है वो किसे चुना गया? ये भारत से संबंधित है, डॉक्टर हर्षवर्धन चर्चा में आए थे। अब आपको बता दें WHO का फुल फॉर्म होता है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। इसकी स्थापना जो है वो हुई थी 1948 में, 1948 में। इसका मुख्यालय जो है वो है जेनेवा में। जेनेवा कहाँ है? स्विट्जरलैंड में। अब जो डायरेक्टर जनरल जो आप बार बार आपको कोविड की सूचना के देते रहते हैं, आप लोग टीवी पे देखते रहते हैं, उसका नाम क्या है? तो उसका नाम है टेड्रोस अदनोम घेब्रेयसस। इसका नाम बोलने भी हमको बड़ा परेशानी हो रहा है क्योंकि मेरा जीभ ही उतना नहीं पलट पा रहा है। मैं लिख दे रहा हूं, आप इसको देख लीजिए, Tedros Adhanom G H E B R E Y E S U S, Ghebreyesus, ठीक ना। तो ये इसका नाम है। कौन है ये? डायरेक्टर जनरल है, यानी कि उसके जो चीफ अभी हैं वो यही है। यही आपको बार बार अशुभ समाचार देते रहते हैं कि कोरोना खत्म अभी नहीं होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 217 है, उत्तर प्रदेश के राज्यपाल कौन है? मैं पहले आपको बता चुका हूं, आनंदीबेन पटेल। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, 218, हाल ही में ब्रिटेन का प्रधानमंत्री किसे बनाया गया है? तो यह बनाया गया है बोरिस जॉनसन को। बोरिस जॉनसन का संबंध जो है वो कंजर्वेटिव पार्टी से है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। वर्ल्ड बैंक के नए अध्यक्ष जो है वो कौन बनाए गए हैं? तो वर्ल्ड बैंक के नए अध्यक्ष जो है ऑप्शन नंबर ए हमारा सही है, ये बनाए हैं, बनाए गए डेविड मालपस, ठीक ना, डेविड मालपस बनाए गए। अब आपको बता दें वर्ल्ड बैंक की स्थापना जो है वो 1944 में हुई थी, 1944 में हुई थी, और इसका जो हेडक्वार्टर है वो है वाशिंगटन डीसी, वाशिंगटन डीसी, ठीक। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है 220, हाल ही में प्रथम हिंदी विज्ञान लेखक सम्मेलन का आयोजन जो है वो कहाँ किया गया? तो यह किया गया नवाबों के शहर लखनऊ में। क्वेश्चन आता है नवाबों के शहर के नाम से किसे जाना जाता है? तो लखनऊ को। पूरे भारत में कारगिल दिवस कब मनाया जाता है? अभी बीता है, बड़ा धूमधाम से मनाए थे भारतीय लोग, 26 जुलाई को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। एशिया का पहला डॉल्फिन सेंटर जो है ये किस शहर में बनाया गया? तो पटना यूनिवर्सिटी से जो है संबंधित है, पटना में बनाया गया है। ऑप्शन ए सही है, पटना यूनिवर्सिटी के लैंड पे जो है इसका निर्माण किया जा रहा है। आपको बता दें कि डॉल्फिन गंगा नदी में पाई जाती है और भारत का जो है राष्ट्रीय जलीय जीव है, ठीक ना, नेशनल एक्वेटिक एनिमल जो है भारत का क्या है, वो डॉल्फिन है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। एनआरसी लागू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बन गया? तो एनआरसी लागू तो असम ने सबसे पहले किया है। असम का कैपिटल आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। एनआरसी का फुल फॉर्म होता है national register for citizens. Next question की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 224, सीएए लागू करने वाला भारत का पहला राज्य निम्न में से कौन है? तो सीएए को लागू करने वाला पहला राज्य जो है वो है Uttar Pradesh. Next question, which of the following is the first state अच्छा रिजोल्यूशन अगेंस्ट सीएए, तो रिजोल्यूशन अगेंस्ट जो सीएए सबसे पहले कौन लाया? ये लाया केरल, और सेकंड स्टेट जो था वो था पंजाब। दोनों ने जो है सीएए के अगेंस्ट में रिजोल्यूशन पास किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 216, सचेत ऐप का संबंध किससे है? तो सचेत ऐप का संबंध जो है वो है बैंकिंग से। अब जब बैंकिंग की बात आ रही है तो आपको बता दें कि भारत में उन्नीस सौ उनहत्तर में राष्ट्रीय नेशनलाइजेशन हुआ बैंकों का, उस समय 14 बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ था। पूछा जाता है कि नेशनलाइजेशन कब हुआ, हालांकि सबसे पहले आरबीआई का हुआ था, लेकिन ये इंपॉर्टेंट नहीं है, प्रश्न इससे नहीं पूछा जाता है। जो राष्ट्र बैंकिंग जो बैंकिंग बैंकों का जब उन्नीस सौ उनहत्तर में राष्ट्रीयकरण हुआ, नेशनलाइजेशन हुआ, तो उस समय जो है 14 बैंकों का हुआ था। फिर 1980 में दोबारा हुआ तो उस समय 6 बैंकों का हुआ था। तो प्रश्न पूछा जाता है उन्नीस सौ उनहत्तर में कितने बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ था, तो वो हुआ था 14 बैंकों का। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 217, इंजीनियर दिवस जो है या इंजीनियरिंग डे जो है, इंजीनियर्स डे, ये कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 15 सितंबर को। ऑप्शन नंबर ए हमारा सही है। आपको बता दें भारत रत्न मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया, इन्हीं के याद में ये मनाया जाता है। और यही विश्वेश्वरैया जी ही जो है बीएचयू का डिजाइन तैयार किए थे। बीएचयू में जो आर्किटेक्ट है, रोड्स वगैरह है, अब जब आप आएंगे तो देखेंगे कि सब रोड एक दूसरे को कैसे कट करती है, तो वो सब डिजाइन जो था बीएचयू का वो विश्वेश्वरैया जी ने ही तैयार किया था मालवीय जी के अनुरोध पे। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, 228, अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 1 मई को। देखिए ये जो डे वाला है इसे एक आध क्वेश्चन पूछ देता है, इसीलिए हम इंपॉर्टेंट डे जो है वो कवर कर देते हैं डेली 4-5 करके, ताकि आप उसको ध्यान में रखें। अब डे तो रोज है, एक दिन ऐसा ऐसा है कि 10-10 डे बनता है तो 3000 डे हो जाएगा एक साल में, लेकिन उतना नहीं पढ़ना है, 30-40 भी पढ़ लेंगे तो आपके लिए काफी है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 229, अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस कब मनाया जाता है? When is international peace day celebrated? तो ये हमारा मनाया जाता है 21 सितंबर को। ऑप्शन नंबर बी में है, देखिए सॉरी ऑप्शन नंबर बी है 21 सितंबर, ये नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, विश्व अहिंसा दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व अहिंसा दिवस महात्मा गांधी के जन्म तिथि 2 अक्टूबर को मनाया जाता है। कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि महात्मा गांधी का जन्म जो है वो किस ईस्वी में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, 231, विश्व डाक दिवस जो है वो कब मनाया जाता है? तो ये विश्व डाक दिवस मनाया जाता है आपका ऑप्शन नंबर इसका 9 अक्टूबर, बी सही है, ठीक ना। विश्व डाक दिवस कब मनाया जाता है? 9 अक्टूबर को मनाया जाता है। अब जरा कमेंट बॉक्स में ये बताइएगा कि भारत में डाक सेवा किसके किस वायसराय के शासनकाल में जो है, सॉरी, किस गवर्नर जनरल के शासनकाल में शुरू हुआ था? नेक्स्ट क्वेश्चन है, when is world post day celebrated? ये 231 हो गया। विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व जनसंख्या दिवस जो है वो 11 जुलाई को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस जो है वो कब मनाया जाता है? तो वो मनाया जाता है हमारा 11 अक्टूबर को। ऑप्शन नंबर सी हमारा सही है, 11 अक्टूबर। 234 की तरफ बढ़ते हैं। हाल ही में भारत की पहली महिला डीजीपी का निधन हुआ, उनका नाम क्या था? देखिए पहली महिला डीजीपी थी कौन, ये आपको पता होना चाहिए। तो ये थी कंचन चौधरी भट्टाचार्य और ये उत्तराखंड से संबंधित है, तो इनका जो है वो निधन हुआ है। निधन से भी कई क्वेश्चंस कई बार पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक भारतीय वकील और पूर्व कानून मंत्री का 8 सितंबर 2019 को निधन हो गया, उनका नाम क्या था? तो उनका नाम था राम जेठ मलानी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Name the operation recently launched by Indian Army to combat COVID COVID nineteen. तो इंडियन आर्मी ने जो है कोविड से लड़ने के लिए एक ऑपरेशन चलाया है जिसका नाम है ऑपरेशन नमस्ते। ऑप्शन नंबर बी हमारे पास दिख रहा है, वो सही है, ऑपरेशन नमस्ते। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की पहली महिला विदेश मंत्री सुषमा स्वराज का निधन कब हुआ? ये 6 अगस्त 2019 को हुआ था। डेट भले इंपॉर्टेंट नहीं है, यहाँ इंपॉर्टेंट ये है कि भारत की पहली महिला विदेश मंत्री कौन है? सुषमा स्वराज। इससे पहले हालांकि इंदिरा गांधी जी रहे थी, लेकिन वो प्रधानमंत्री भी थी, तो प्रधानमंत्री अपने पास वो विदेश मंत्रालय का विभाग रखी थी। तो जो विदेश मंत्री पहली महिला मानी जाती है वो मानी जाती है सुषमा स्वराज। हालांकि जब क्वेश्चन आएगा तो आपको दोनों ऑप्शन में नहीं मिलेगा, लेकिन फिर भी अगर ये दे दिया कि पहली विदेश पहली महिला विदेश मंत्री कौन है तो सुषमा स्वराज ही लगाइएगा। अगर क्वेश्चन देखिएगा थोड़ा ट्विस्टेड किया होगा तो उसका आंसर इंदिरा गांधी भी हो सकता है, लेकिन ये डिपेंड करेगा क्वेश्चन के नेचर पे कि क्वेश्चन किस तरह से पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, 238। हाल ही में मनोहर पर्रिकर का निधन हुआ, वह किस राज्य से संबंधित थे? तो मनोहर पर्रिकर जी जो है वो गोवा से संबंधित थे। तीन बार वहां के मुख्यमंत्री रहे, काफी चर्चा में रहे। जब गोवा की बात कर रहे हैं तो आपको बता दें गोवा की राजधानी पणजी है। यहाँ के मुख्यमंत्री अभी जो है वो है प्रमोद सावंत, और भारत में क्षेत्रफल की दृष्टि से ये सबसे छोटा राज्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 239। हाल ही में नामवर सिंह का निधन हुआ, वह कौन थे? तो नामवर सिंह एक प्रसिद्ध लेखक थे। ऑप्शन नंबर ए हमारा सही है, लेखक। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अच्छा, जब नामवर सिंह की बात करें तो आपको एक दो रचना इनकी बता दें। कविता के नए प्रतिमान, छायावाद, दूसरी परंपरा की खोज, ये इनकी प्रमुख कृति है, इसको ध्यान रखिएगा, हिंदी में पूछ लिया जाता है। 240 नंबर क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 240 जो हमारा है वो है कि हाल ही में किस देश के पूर्व राष्ट्रपति जॉर्ज डब्ल्यू बुश का जो है वो निधन हो गया। तो बुश जो थे वो अमेरिका से संबंधित थे, ठीक। और आपको बता दें कि फर्स्ट प्रेसिडेंट जो थे वो जॉर्ज वाशिंगटन थे। अमेरिका के फर्स्ट प्रेसिडेंट कौन थे? George Washington. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 241। मान मानवाधिकार दिवस ये होगा, when is human right day, ऊपर हिंदी थोड़ा मानव अधिकार कर दिया गया है तो मानवाधिकार उसको कर लीजिएगा। ये मनाया जाता है 10 दिसंबर को, ऑप्शन नंबर ए हमारा सही है, 10 दिसंबर। ठीक, 242 अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस जो मनाया जाता है वो मनाया जाता है ऑप्शन नंबर ए 8 मार्च को। नेक्स्ट क्वेश्चन है 243 विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है 5 जून को। नेक्स्ट क्वेश्चन है विश्व उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? ये बहुत इंपॉर्टेंट है, विश्व उपभोक्ता दिवस पूछा भी गया है तो डे वाला आप देख लीजिएगा एक बार। ये मनाया जाता है विश्व उपभोक्ता दिवस, क्वेश्चन नंबर 244 15 मार्च, ऑप्शन नंबर बी हमारा सही है। 245 की तरफ चलते हैं, विश्व स्वास्थ्य दिवस, ये मैंने कल वाले में बताया था कि थीम क्या है, तो उसमें आपको बताया था 7 अप्रैल, ठीक ना, आपको ध्यान होना चाहिए 7 अप्रैल को ही WHO का जो है जन्म हुआ था, यानी इसकी स्थापना हुई थी। 246 की तरफ चलते हैं। अभी आप सुनते होंगे चर्चा में एमएचए जो है बार बार कहता है एसओपी जारी किया गया, एसओपी जारी किया गया, क्या है आखिर ये एसओपी? तो ये एसओपी जो है ये है सप्लाई ऑफ इसेंशियल गुड्स, ठीक ना। क्वेश्चन नंबर 246 का ऑप्शन नंबर सी हमारा सही है, बी ऑप्शन नंबर सी हमारा सही है, सप्लाई ऑफ इसेंशियल गुड, यानी केंद्रीय गृह मंत्रालय ने सप्लाई ऑफ इसेंशियल गुड्स को बनाए रखने के लिए मानव परिचालन प्रक्रिया यानी एसओपी जो है वो जारी की है। 217 नंबर दादी जानकी जो कि जिनका निधन हाल ही में हुआ है वो किस पेशे से संबंधित थी? तो दादी जानकी जो है वो योगिनी थी। 103 या कहीं कहीं 104 भी मिलता है आंसर, 103 या 104 वर्ष में इनका निधन हुआ और ये एक आध्यात्मिक संगठन ब्रह्मा कुमारी संगठन है उसी से ये संबंधित थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है 248, हाल ही में किस राज्य ने सभी स्कूलों में संस्कृत भाषा को जो है पढ़ना अनिवार्य कर दिया गया? तो ये कर दिया उत्तराखंड ने। हालांकि इसके पहले असम ने भी ऐसा कुछ फैसला लिया था, लेकिन अभी हाल फिलहाल में जो है उत्तराखंड के द्वारा यह फैसला लिया गया है। 249 की तरफ बढ़ते हैं, किस राज्य ने 2020 को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस घोषित कर दिया है? तो ये घोषित कर दिया है तेलंगाना ने। तेलंगाना के मुख्यमंत्री और सीएम, मुख्यमंत्री और राजधानी दोनों आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ और अंतिम क्वेश्चन आज का हमारा है, चक्रवात फानफोन से तबाह होने वाला देश जो है वो कौन है? वो है फिलीपींस। और जब फिलीपींस की बात कर रहे हैं तो फिलीपींस पेसो यहाँ की करेंसी है और यहाँ का जो कैपिटल है वो है मनीला, या इसको सिटी ऑफ मनीला भी कहते हैं। तो दोस्तों ये था आज का CURRENT AFFAIRS जिसमें 50 क्वेश्चन डील किया गया, 250 नंबर क्वेश्चन तक हमारा कंप्लीट हो गया। इसी तरह हम लोग अपनी गति को बनाए रखेंगे और आपके एग्जाम से पहले कंप्लीट होगा, परेशान मत होइए। Twitter पे आप BHU WORLD को at the rate world B H U जरूर फॉलो करें, यहीं से आपकी बात जो है हम लोग एडमिनिस्ट्रेशन तक पहुंचाते हैं। और मुझे फॉलो करने के लिए at the rate Suraj B H U world. मिलेंगे नए वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए मन लगा कर पढ़िए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाइए। बहुत बहुत धन्यवाद।